क्या होगी रणनीति विश्व हिंदू परिषद की? हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं विष्णु सदाशिव कोकजे। कोकजे साहब, आज तक आज तक में आपका स्वागत है। सर, ये बताइए कि आपने नया कार्यभार लिया है अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष का, इसका सबसे बड़ा सवाल वही है राम जन्मभूमि, किस तरह की रणनीति आपकी होने जा रही है और क्या उम्मीद किया जाए मंदिर कब बनेगा?
देखिए, राम जन्मभूमि ये एक हमारा मुख्य कार्यक्रम है, हमारा मुख्य आस्था है और उसके लिए सारे प्रयत्नशील हैं। आज तक जो प्रयत्न चल रहे थे वही आगे बढ़ेंगे। अभी प्रकरण न्यायालय में प्रविष्ट है। आज तक की स्थिति भी भगवान श्री राम ने ही निर्मित की है, उसी के आशीर्वाद से और उसी के वरदान से आज तक आज की स्थिति में हम लोग आए हैं। हमें पूरी आशा है और विश्वास है कि श्री राम की कृपा से हम न्यायालय में भी जीतेंगे और एक भव्य मंदिर का निर्माण यहाँ कर सकेंगे। कार्यभार ग्रहण करने के बाद आ, मैं और हमारे कार्याध्यक्ष आलोक जी भारत में अन्य जगह प्रवास करने के पहले रामलला के दर्शन करने यहाँ आए हैं। यहीं से हम प्रारंभ करेंगे क्योंकि ये हमारा आज का मुख्य मुद्दा राम जन्मभूमि पर के स्थान पर भव्य मंदिर निर्माण करने का है और भगवान हमारे इस सपने को पूरा करेंगे, हमारा ऐसा पूर्ण विश्वास है।
सर, आप चीफ जस्टिस भी रहे हैं हाई कोर्ट के, और पहले जो कार्यका पहले जो अध्यक्ष थे तोगड़िया जी, वो खुले तौर पर कहते थे कि जब बनेगा RAM मंदिर वहीं बनेगा, न्यायालय का चाहे जो फैसला हो। हम आपसे क्या उम्मीद करें कि न्यायालय के फैसले का आप इंतज़ार करेंगे या राम जन्मभूमि का जो आपका आ, बनाने का समर्पण है वो पूरा होगा?
पहली बात तो ये है कि हमें ये न्यायालय पर अविश्वास करने का कोई कारण नहीं है। हमारा पक्ष न्याय का है और न्याय होगा, इसमें हमारा पूर्ण विश्वास है। और उसके बाद न्यायालय का फैसला होने के बाद क्या होगा ये हम सब लोग मिलकर बैठकर तय करेंगे। हमारे यहाँ सामूहिक रूप से निर्णय लिए जाते हैं, केवल अध्यक्ष या केवल कोई पदाधिकारी निर्णय नहीं लेता। तो ये जो आपका सवाल है कि हम आगे क्या करेंगे, ये तब तय होगा जब न्यायालय का निर्णय हो जाएगा।
तो न्यायालय के निर्णय का इंतज़ार कब तक होगा, क्योंकि अभी तक ये वेट एंडलेस ही लग रहा है।
अभी तक एंडलेस था, भगवान श्री राम की कृपा से अब देखिए उसको वेग प्राप्त हुआ है। जितने इंटरवीनर थे, जो लोग इसमें डिले करना चाहते थे, देर करना चाहते थे, उन्होंने सबने हस्तक्षेप करके और हर बार नए अभिलेख, नई नई कोई न कोई नई बातें उसमें डालकर इसको लंबा करने का बहुत प्रयत्न किया। एक प्रयत्न तो यह भी हुआ कि 2019 के पहले इसकी सुनवाई न हो। ये सारे प्रयत्न भगवान श्री राम की कृपा से अपास्त हो गए हैं और आज न्यायालय ने यह फैसला लिया है कि जो पक्षकार इसके हैं, उन्हीं पक्षकारों को सुना जाएगा और जो अभिलेख पर साक्ष्य है उसी को ध्यान में लिया जाएगा। इस कारण से इसको वेग प्राप्त हुआ है और हमें लगता है बहुत शीघ्र इसका निर्णय होगा।
लेकिन न्यायालय तो इसे टाइटल सूट के तौर पर इस पे इस पे सुनवाई करने जा रहा है, ज़मीन विवाद को ही देखेगा वो।
देखिए, न्यायालय में पैरवी करने का काम हमारे यहाँ श्रेष्ठतम वकीलों के पास दिया हुआ है और श्रेष्ठतम लोग इसको विचार करके न्यायालय के समक्ष क्या पक्ष रखना है इसके बारे में सोच रहे हैं। तो न्यायालय में जो पक्ष रखा जाएगा वो सशक्त रूप से रखा जाएगा और ये ऐसे सार्वजनिक चर्चा का विषय नहीं हो सकता। सात हज़ार पृष्ठों का तो निर्णय है, उसको दस मिनट के प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसके बारे में व्याख्या करना संभव नहीं है। हमारा विश्वास पूर्ण रूप से उन महानुभावों पर है जिनके हाथ में इसकी पैरवी करने का काम है और हमें पूर्ण विश्वास है कि वो पूर्ण क्षमता के साथ इसे करेंगे।